हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है जेवर। माँ, मेरी छोटी ननद की शादी है और मुझे आपका वो नौलखा हार चाहिए, वो मैं शादी में पहनूंगी। मेरी सास तो मुझे अपने जेवर पहनने नहीं देंगी, इसलिए सोचा आपसे ही ले लूँ। मैं परसों आ रही हूँ, फिर रविवार हो जाएगा। आप कल ही बैंक से सारे जेवर निकाल कर ले आइए। दीप्ति कहे जा रही थी और वो फ़ोन रखने ही वाली थी कि माधुरी जी ने कहा कि वो गहने तो मैंने तेरी भाभी को दे दिए थे, वो मायके गई हुई है, लॉकर की चाबी अब उसी के पास है, इसलिए उसके आने के बाद ही मिल पाएंगे। तू शादी का निमंत्रण पत्र तो दे जा। हम सब जब शादी में आएंगे तो हार भी ले आएंगे। दीप्ति ये सुनकर चुप हो गई और उसने फ़ोन काट दिया, मगर उसके मन में खलबली सी मची हुई थी। आखिर भाभी को सब गहने देने की क्या ज़रूरत थी। पापा भी कुछ ना बोले, ये माँ तो बड़ी ही सीधी पड़ती हैं। आजकल की बहुएं कितनी तेज होती हैं, माँ को तो कुछ भी पता नहीं है। अगले दिन दीप्ति अपने पति के साथ मायके पहुंची। खाना पीना होने के बाद पति कुलदीप बाहर पापा और भाई के साथ बैठकर बातें कर रहे थे। दीप्ति कमरे के अंदर आई और दरवाज़ा बंद कर लिया। माँ, आपने अपने गहने भाभी को सौंप कर बहुत बड़ी गलती की, आखिर क्या ज़रूरत थी। अब जब भी आपको या मुझे गहने चाहिए होंगे, हमें भाभी से मांगने होंगे, उनकी गरज करनी होगी। पता नहीं वो गहने देंगी भी या नहीं, या फिर कोई बहाना लगा देंगी। देखना वो मुझे तो कभी नहीं देंगी। आपने बहुत बड़ी गलती कर दी। इसमें मैंने कोई गलती नहीं की। अब दो दो लॉकर का किराया क्यों भरें। तेरी भाभी को अपने गहने रखने थे तो मैंने अपने लॉकर में रखवा लिए और उसमें उसका भी नाम लिख दिया। अब वो तो स्कूटी और कार चलाना जानती है, जल्दी से जाकर लॉकर ऑपरेट कर लेती है। मुझे बैंक जाना होता है तो तेरे पापा या भाई को बोलना पड़ता है। इन लोगों के पास समय ही नहीं होता है। कभी कुछ लाना हो तो सोनिया को ही बोलो, इससे अच्छा तो यही है कि मैंने सोनिया को ही लॉकर की चाबी सौंप दी ताकि वो अच्छे से सब देखभाल कर ले। फिर आगे पीछे सब सोनिया का ही तो है, एक ही बहू है, आखिर मैं उस पर विश्वास नहीं करूंगी क्या। मैंने सोनिया और तुझ में कभी कोई फ़र्क नहीं समझा है, इसलिए अब वो ही गहनों की देखरेख करेगी। क्या माँ, आप ये सब क्या कर रही हैं। लोग तो बहू से उसके गहने ले लेते हैं और आपने तो यहाँ उल्टी गंगा बहा दी है। आपने बहू को अपने गहने भी सौंप दिए और उसके मायके के गहने भी उसे वापस दे दिए, ये तो सही नहीं है। बहू के गहने तो आपको ही अपने पास रखने चाहिए ताकि वो बार बार आपसे मांगकर पहनती रहे और आपकी इज्जत मान बना रहे। बहुओं को सब कुछ सौंप देने से वो सास की जरा भी कदर नहीं करती हैं। आजकल की बहुओं को खुली छूट देने का मतलब यह है कि अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना। अब मेरी सास को ही देख लीजिए, मुझे जो गहने चढ़ाए थे वो भी रख लिए और आपने जो गहने अपनी बेटी को दिए थे वो भी नहीं देती हैं। मैं और मेरी जेठानी तो उनसे बहुत डरती हैं, मजाल है कि वो गहने हमें पहनने के लिए दे। वो हमें कभी गहने नहीं देती हैं, अपने पास ही सुरक्षित रखती हैं। अच्छा, उन गहनों को अपने पास रखने का क्या मतलब है। घर की बहुएं घर की शादी में ही गहने नहीं पहने, ये तो बहुत गलत बात है। तुम दोनों बहुएं अपनी सास का सम्मान नहीं करती हो।
बल्कि उनसे डरती हो। मैं तेरी माँ हूँ तो तुझे तो मेरी कही गई बात बुरी नहीं लगनी चाहिए। कल को यही बात तेरी भाभी कहेगी तो तुझे बुरा लगेगा। दीप्ति आश्चर्य से बोली, माँ कौन सी बात के लिए आप कह रही हैं? वही बात जो मुझे कहनी चाहिए। तेरी सास ने तुझे शादी में इतने गहने चढ़ाए। मैंने तुझे इतने सारे गहने दिए, उन्हें तेरी सास ने अपने पास रख लिया और शादी में पहनने के लिए तुझे अपने मायके से गहने मांगने पड़ रहे हैं। यह कितनी शर्म की बात है। इसे तू अच्छा कहती है। घर की बहू तो पहनी ओढ़ी ही अच्छी लगती है। किसी भी घर की बहू को देख लो, उसके पहनने ओढ़ने और गहनों से उसके ससुराल वालों की आर्थिक स्थिति का पता चल जाता है। गहनों पर तो हर बहू का हक होता है। ये सब सुनकर दीप्ति के पैरों से ज़मीन ही सरक गई और वो रोने लगी। माधुरी जी ने उसे चुप कराते हुए बोला। यही बात अगर तेरी भाभी के दिमाग में आ गई और उसने तुझे कह दिया होता तो तू बात का बतंगड़ बना देती। तेरी भाभी तुझे बुरी लगने लगती। मैं माँ हूँ, तुझे कह भी सकती हूँ और समझा भी सकती हूँ। अपनी सास को समझा कि घर की बहुएँ घर की शादी में अपने ही गहने पहनेंगी। किसी और से मांगकर नहीं। सास का सम्मान करना अलग बात है, पर अपने हक के लिए लड़ना भी गलत नहीं है। फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि तेरी सास तुम दोनों के गहने ही अपनी बेटी को शादी में दे रही हो और तुम दोनों बहुओं को पता भी नहीं हो। अपनी माँ की बात सुनकर दीप्ति का दिमाग दौड़ने लगा। पूरी शादी की शॉपिंग हो गई पर सास ने एक गहना भी नया नहीं खरीदा। अगले दिन ही वो वापस अपने पति कुलदीप के साथ ससुराल वापस आ गई। रात को सोते वक्त उसने कुलदीप से बात की। पर कुलदीप ने इन सब के बारे में चुप रहने को कहा। कुलदीप का कहना था कि माँ जो भी करती हैं घर के भले के लिए ही करती हैं। दीप्ति की आंखों की नींद उड़ चुकी थी। अभी उसकी शादी को एक ही साल हुआ था। माँ ने कितने धूमधाम से उसकी शादी की थी। वो कितनी खुश थी कि उसे कुलदीप जैसा पति मिला था। ससुराल में उसकी बड़ी जेठानी भी थी। शादी में माँ ने बहुत सारे उसकी पसंद के गहने दिलाए थे और ससुराल वालों ने भी एक से बढ़कर एक गहने चढ़ाए थे। चार दिन बाद ही सब मेहमानों के जाने के बाद। उससे सभी गहने वापस ले लिए गए। मगर जब उससे मायके के गहने भी वापस ले लिए तो उसे बहुत ही दुख हुआ। आजकल इतने गहने घर में रखने का ज़माना नहीं है। बहू चोरों का कुछ पता नहीं है। सबको पता है इस घर में शादी हुई है तो चोर कभी भी आकर चोरी कर सकते हैं। दीप्ति भी गहनों की चोरी से डर गई थी, इसलिए अपने सारे गहने सास को सौंप दिए। एक दिन वो जेठानी की शादी का एल्बम देख रही थी। वो कुछ फोटो देखकर चौंक गई और हंसते हुए बोली, अच्छा तो दोनों बहुओं को एक जैसे गहने चढ़ाए हैं। भाभी क्या हम दोनों के लिए एक साथ ही गहने बनवा कर रख दिए थे? नहीं, मुझे जो गहने चढ़ाए थे वही गहने तुझे चढ़ा दिए हैं और अब छोटी की शादी में वो सब गहने सासू माँ दे देंगी। उन्होंने बनवाए ही उस हिसाब से थे कि दोनों बहुओं को भी चढ़ जाएंगे। और बेटी को शादी में भी दे देंगी। हमारी सासू माँ बड़ी पहुंची हुई हैं। भाभी ने दीप्ति से कहा। दीप्ति ये सब सुनकर दंग रह गई। उसके मन में ससुराल वालों के लिए कितना सम्मान था, उसे ये सब चीज़ें पता ही नहीं थी। आखिर ससुराल के गहनों पर उसका कोई हक नहीं है। पर मायके के गहने तो उसके अपने हैं, उसका स्त्री धन है, वो उसे तो देने नहीं देगी। मैं अपने मायके के गहने लेकर रहूंगी। अगले दिन दीप्ति अपनी सास से बोली, मम्मी जी मुझे शादी में पहनने के लिए गहने चाहिए, आप लॉकर से निकाल कर ले आइए।
पर शादी में असली गहने पहनने का ज़माना नहीं है। तुम भी ड्रेसेज के मैचिंग के खरीद लो, आजकल खूब मिलते हैं। उसकी सास ने मना करते हुए कहा। मम्मी जी, मैं नकली गहने खरीद कर क्या करूँगी? मम्मी ने जो गहने दिए हैं उनमें से कुछ नकली ही हैं। जिन पर सोने की परत चढ़ाई गई है। अब शादी में एक साथ इतना खर्च हो गया था तो गहने खरीदने के लिए पैसे कम पड़ गए थे। ये सुनते ही दीप्ति की सास भड़क गईं। मैंने तो पहले ही कहा था कि ऐसे भुक्खड़ घर में बेटे की शादी मत करो, कहने को इकलौती बेटी है। पर गहने नकली चढ़ा दिए और मैं वो गहने अपनी बेटी को दहेज में देने की सोच रही थी। वो तुरंत कमरे में गईं और दीप्ति के सारे गहने लाकर सामने रख दिए। अब बता, इनमें से कौन से असली हैं और कौन से नकली? मेरे पास इतना समय नहीं है कि अभी सुनार के यहाँ जाकर चेक करवाऊं। दीप्ति ने सभी गहने अच्छे से देख लिए। एक एक गहना उसने अपनी पसंद से बनवाया था। उसने गहनों का डिब्बा अपने हाथों में लिया और अपनी सास से बोली, मम्मी जी, आप तो कह रही थी कि ये गहने लॉकर में सुरक्षित रखे हुए हैं। ये गहने तो घर में ही रखे हुए थे। कोई बात नहीं। अब मुझे मेरे गहने मिल गए हैं। आप छोटी को अपने गहने दे दीजिए, क्योंकि आपको कोई हक नहीं बनता कि बहू के मायके से आए हुए गहने आप बेटी को उसकी शादी में दें। अपने मायके से मिले गहने हर लड़की को प्यारे होते हैं, वो उसके दिल के करीब होते हैं। ससुराल से चढ़ाए गहने तो आप वापस ले सकती हैं, लेकिन मायके के गहनों को आप नहीं रख सकती हैं। लेकिन इनमें से कुछ तो नकली हैं और तू वो नकली गहने ले जा और असली गहने दे जा, मैं अपने पास सुरक्षित रख लूँगी। दीप्ति की सास ने कहा। मम्मी जी, इनमें से एक भी गहना नकली नहीं है, सभी असली हैं। मैंने खुद खरीदे हैं और अब छोटी की शादी में मैं अपने ही गहने पहनूंगी, नकली गहने नहीं, ना ही किसी से मांगकर पहनूंगी। ओह, तो तूने छल से अपने गहने वापस ले लिए। अपनी सास से झूठ बोलते हुए, धोखा देते हुए तुझे शर्म नहीं आई? तेरी माँ ने तुझे यही संस्कार दिए हैं। वो गुस्से से बोली, हाँ मम्मी जी, मैंने अपने गहने वापस ले लिए क्योंकि आपने भी मुझसे झूठ बोला, मेरे साथ छल किया, मुझे धोखे में रखा। मैंने तो कुछ अलग नहीं किया। मेरी माँ ने तो मुझे बहुत अच्छे संस्कार दिए हैं, पर मेरी सास से मैंने यही सब सीखा है। दीप्ति के मुंह से ये बात सुनकर उसकी सास चुप हो गईं। आज छोटी बहू ने उन्हें सच का आईना दिखा ही दिया। वो चुपचाप अपने कमरे में गईं। और बड़ी बहू के मायके से मिले गहने भी उसे सौंप दिए और बोली, मैं जब शादी होकर आई थी तो तुम्हारी दादी सास ने मुझसे मेरे गहने ले लिए थे। मेरे मायके से मिले गहने जो मुझे बहुत अधिक पसंद थे। एक दिन पता लगा कि तुम्हारी बुआ सास की शादी में वो सब गहने दे दिए। उस दिन मैं बहुत रोई थी। वो गहने मेरी माँ की निशानी थी जिसे उन्होंने मेरे लिए बनवाया था। मैं वो ही सब अपनी बहुओं के साथ कर रही थी। मैं अपने दिन भूल गई। तुम दोनों अभी तो अपने मायके के गहने पहन लो, फिर मैं तुम्हें अपनी तरफ से ससुराल के गहने भी बनवा कर दूंगी। जो मैंने छोटी को चढ़ा दिए हैं। बहू का न सिर्फ मायके के गहनों पर बल्कि ससुराल से मिले गहनों पर भी पूरा हक होता है। अपनी सास की बात सुनकर दोनों बहुएं खुश हो गईं। दीप्ति ने अपनी माँ को फोन किया, माँ मुझे मेरे गहने मिल गए हैं।
और उसने सारी बात उन्हें बताई। अब आप मेरे लिए वो नौलखा हार मत लाना। जब आप और भाभी शादी में आओ तो नौलखा हार भाभी के गले में सजना चाहिए। और हाँ मामा, एक बात आपसे और कहना चाहूँगी कि आपने अपने गहने भाभी को सौंप कर कोई गलती नहीं की। इन गहनों पर भाभी का पूरा अधिकार है। आप भाभी को प्यार दुलार देंगी, उन पर विश्वास करेंगी, तभी तो वो आपका दिल से पूरा सम्मान करेंगी। अपनी बेटी की समझदारी भरी बातें सुनकर माधुरी देवी भी मुस्कुरा दी और अपनी बहू के साथ शादी में जाने की तैयारी करने लगी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।